आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
प्रदेश के उप मुख्यमंत्री प्रदेश के उप मुख्यमंत्री और आगरा के प्रभारी मंत्री डॉक्टर दिनेश शर्मा ने दो दिवसीय आगरा प्रवास के दौरान कई सियासी समीकरण साधे। वे ब्यूरोक्रेसी से नाराज़ कार्यकर्ताओं से भी मिले। कोरोना काल में दिवंगत हुए भाजपाइयों के घर भी गए।
डिप्टी सीएम डॉक्टर दिनेश शर्मा ने अपने आगरा प्रवास के अंतिम दिन प्रदेश के पूर्व मंत्री रामसकल गुर्जर के फतेहाबाद स्थित आवास पर पहुंचकर कई सियासी समीकरण साधे। यूँ तो वे कई नेताओं और कार्यकर्ताओं के आवास पर पहुँचे, लेकिन राजनीतिक प्रबंधन में माहिर पूर्व मंत्री रामसकल गुर्जर के आवास पर पहुँच उन्होंने संकेत दिया कि आगामी विधानसभा चुनाव में पार्टी उन्हें गुर्जर मतदाताओं को साधने के लिए पश्चिमी यूपी में बड़ी ज़िम्मेदारी सौंप सकती है। ये सर्वविदित है कि जिला पंचायत अध्यक्ष चुनाव में अपने राजनीतिक कौशल के चलते भाजपा के कई दिग्गज दावेदारों के बावजूद डॉक्टर मंजू भदौरिया को निर्विरोध निर्वाचित कराने में पूर्व मंत्री ने महती भूमिका निभाकर एक बार फिर आगरा की राजनीति में खुद को चर्चाओं में ला दिया है। आपको बता दें कि कभी सपा संस्थापक पूर्व मुख्यमंत्री मुलायम सिंह यादव के बेहद खास रहे रामसकल गुर्जर ने गत लोकसभा चुनाव के दौरान भाजपा का दामन थामा था। हाल के दिनों में जो भी दिग्गज भाजपा में शामिल हुए हैं, उन सभी की ज्वाइनिंग प्रदेश स्तरीय नेताओं के सामने हुई थी, लेकिन रामसकल गुर्जर को केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली स्थित पार्टी के केंद्रीय कार्यालय पर पार्टी की सदस्यता दिलाकर बड़ा संकेत दिया था। उसके बाद जब भी पार्टी संगठन के विस्तार की बात हो या फिर राज्यसभा और विधान परिषद सदस्य के नॉमिनेशन की, हर बार पूर्व मंत्री का नाम चर्चाओं में ज़रूर रहा है। अब जब कोरोना काल के चलते आगामी चुनाव भाजपा कठिन परिस्थितियों में लड़ेगी तो उन्हें उन चेहरों की तलाश रहेगी जो उनके अश्वमेधी अभियान में मददगार साबित हो सकते हैं। ऐसे में आगामी चुनाव में पश्चिमी उत्तर प्रदेश में किसान आंदोलन के चलते उपजे असंतोष को साधने के लिए पार्टी रामसकल गुर्जर को अपने सजाती मतदाताओं को साधने के लिए बड़ी ज़िम्मेदारी से नवाज सकती है। बहरहाल, डिप्टी सीएम का पूर्व मंत्री के आवास पर सांसद राजकुमार चाहर, विधायक जितेंद्र वर्मा, पूर्व विधायक छोटेलाल वर्मा, पूर्व विधायक डॉक्टर राजेंद्र सिंह समेत तमाम भाजपाइयों के साथ पहुँचना उनके समर्थकों को इस दिग्गज नेता के स्वर्णिम दिनों की याद ज़रूर ताज़ा करा गया है। Vijay Baghel, Sea News, Agra.